नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है ज्ञान से भरी कहानियों की इस दुनिया में। दोस्तों, जीवन में कहानियों का विशेष महत्व है। इन कहानियों के माध्यम से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। इन कहानियों के माध्यम से आपको जरूरी ज्ञान हासिल होंगे, जो आपको आपके जीवन में बहुत काम आएंगे। हर कहानी में कुछ न कुछ संदेश और सीख छुपी होती है। ऐसी कहानियों को आप जरूर सुनें और अपने दोस्तों और परिवारों में भी शेयर करें। तो चलिए आपका ज्यादा वक्त ना लेते हुए सुनते हैं तिरुपति बालाजी का रहस्य और उनकी कहानी। भारत के आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले के तिरुपति में तिरुमला की पहाड़ी पर विराजमान तिरुपति बालाजी विश्व के सबसे प्रतिष्ठित देवी देवताओं में से एक है। तिरुपति बालाजी मंदिर समुद्र तल से आठ फीट ऊंचाई पर स्थित है और सात चोटियों से घिरा हुआ हुआ है, जिस वजह से तिरुपति बालाजी मंदिर को सात पहाड़ियों का मंदिर भी कहा जाता है। भारत के इस प्रसिद्ध मंदिर में प्रतिदिन पचास हजार से एक लाख भक्त वेंकटेश्वर के दर्शन के लिए पहुंचते हैं। वहीं विशेष अवसरों पर तीर्थयात्रियों की संख्या पांच लाख तक हो जाती है, जबकि दान और धर्म के संदर्भ में ये देश का सबसे अमीर मंदिर है, जहां हर साल करोड़ों रुपए का दान किया जाता है। तिरुपति बालाजी से कई प्राचीन पौराणिक कथाएं जुड़ी हैं, जिनके बारे में जानने के लिए हर श्रद्धालु और पर्यटक हमेशा से ही उत्साहित होते हैं। तो चलिए आज हम इस वीडियो में तिरुपति बालाजी की कहानी, तिरुपति बालाजी का रहस्य, मंदिर से जुड़ी मान्यताओं और मंदिर से जुड़ी खास बातों को जानते हैं, जो कि श्रद्धालुओं के लिए आकर्षण का केंद्र बनी हुई है। तिरुपति बालाजी में विराजित देवता, जैसा कि आप जानते हैं, तिरुपति बालाजी मंदिर भारत का एक प्रसिद्ध मंदिर है और इस मंदिर में भगवान विष्णु जी के एक अवतार स्वामी वेंकटेश्वर विराजमान है। इसी वजह से मंदिर को प्रसिद्ध रूप से स्वामी वेंकटेश्वर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। भगवान वेंकटेश्वर को विष्णु जी के एकमात्र उस रूप में जाना जाता है जिन्होंने कलयुग के कष्टों से लोगों को बचाने के लिए अवतार लिया है। तिरुपति बालाजी की कहानी। पौराणिक कथाओं के अनुसार तिरुपति बालाजी के बारे में दो कहानियां प्रसिद्ध हैं। पहली कहानी में उनके आदिवराह अवतार को बताया गया है, जबकि दूसरी कहानी मंदिर में विराजित स्वामी वेंकटेश्वर महिमा की प्रशंसा करती है। आदिवराह अवतार से जुड़ी कहानी। पौराणिक कथाओं के अनुसार एक बार पृथ्वी पाताल लोक में डूब गई थी, क्योंकि पवन देव ने भारी अग्नि को रोकने के लिए उग्र रूप से उड़ान भरी, जिससे बादल फट गए और बहुत बारिश हुई, जिससे पूरी पृथ्वी पाताल लोक में समा गई थी। तब भगवान विष्णु ने धरती माता को बचाने का फैसला किया और आदिवराह, एक जंगली सुअर का अवतार लिया। आदिवराह ने पाताल लोक से पृथ्वी को वापस खींचने के लिए अपने तुस्क का उपयोग किया। इस घटना के बाद आदिवराह ने लोगों के कल्याण के लिए पृथ्वी लोक में रहने का फैसला किया।
भगवान ब्रह्मा के अनुरोध के अनुसार आदिवराह ने एक रचना का रूप धारण किया और अपने बेहतर आधे चार हाथों वाले भूदेवी के साथ कृदचला विमना पर निवास किया और लोगों को ध्यान योग और कर्म योग जैसे ज्ञान और वरदान देने का फैसला किया। महालक्ष्मी और तिरुपति बालाजी से जुड़ी कहानी। कलयुग के प्रारंभ में भी भगवान आदिवराह वेंकटाद्रि को छोड़कर अपने स्थायी आराध्य वैकुंठ चले गए, जिससे भगवान ब्रह्मा बहुत चिंतित थे और उन्होंने नारद से कुछ करने को कहा, क्योंकि भगवान ब्रह्मा चाहते थे कि भगवान विष्णु का अवतार पृथ्वी पर हो। उसके बाद नारद गंगा नदी के तट पर गए, जहां आर्षियों का समूह भ्रमित था और यह तय नहीं कर पा रहा था कि उनके यज्ञ का फल भगवान ब्रह्मा, भगवान शिव और भगवान विष्णु में किसे मिलेगा। इसके समाधान के रूप में नारद ने ऋषि भृगु को तीनों सर्वोच्च देवताओं का परीक्षण करने का विचार दिया। आर्षि भृगु ने प्रत्येक भगवान के पास जाने और उनकी परीक्षा लेने का फैसला किया, लेकिन जब वह भगवान ब्रह्मा और भगवान शिव के पास गए तो उन दोनों ने आर्षि भृगु पर ध्यान नहीं दिया, जिससे आर्षि भृगु नाराज हो गए। अंत में वह भगवान विष्णु के पास गए और उन्होंने भी आर्षि भृगु पर ध्यान नहीं दिया। इससे आर्षि क्रोधित हो गए और उन्होंने भगवान विष्णु की छाती पर लात मार दी। क्रोधित होने के बावजूद भगवान विष्णु ने आर्षि के पैर की मालिश की और पूछा कि उन्हें चोट लगी है या नहीं। इसने आर्षि भृगु को जवाब दिया और उन्होंने निर्णय लिया कि यज्ञ का फल हमेशा भगवान विष्णु को समर्पित होगा। लेकिन भगवान विष्णु की छाती पर लात मारने की इस घटना ने माता लक्ष्मी को क्रोधित कर दिया। वह चाहती थीं कि भगवान विष्णु आर्षि भृगु को दंडित करें, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। परिणाम स्वरूप उन्होंने वैकुंठ को छोड़ दिया और तपस्या करने के लिए धरती पर आ गई और करवीरपुरा में, जिसे अब महाराष्ट्र में कोल्हापुर के रूप में जाना जाता है, ध्यान करना शुरू कर दिया। स्वामी वेंकटेश्वर भगवान के धरती पर अवतरित होने से जुड़ी कहानी। भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी के वैकुंठ छोड़कर जाने पर बहुत दुखी थी और उन्होंने माता लक्ष्मी की तलाश में एक दिन वैकुंठ को छोड़ दिया और विभिन्न जंगलों और पहाड़ियों में माता लक्ष्मी की खोज में भटकने लगे। लेकिन उसके बावजूद भी माता लक्ष्मी को खोज नहीं पा रहे थे और परेशान होकर भगवान विष्णु जी वेंकटाद्रि पर्वत के एक चोटी पर विश्राम करने लगे। भगवान विष्णु को परेशान देखकर भगवान शिव और भगवान ब्रह्मा ने भगवान विष्णु की मदद करने का फैसला किया। इसलिए वे गाय और बछड़े का रूप लेकर माता लक्ष्मी के पास गए। देवी लक्ष्मी ने उन्हें देखा और सत्तारूढ़ चोल राजा को सौंप दिया। लेकिन वह गाय सिर्फ श्रीनिवास को दूध देती थी, जिस कारण चरवाहे ने उस गाय को मारने की कोशिश की और भगवान विष्णु जी के रूप श्रीनिवास के चरवाहे पर हमला करके गाय को बचाया।
इससे क्रोधित होकर उन्होंने चोल राजा को एक राक्षस के रूप में जन्म लेने का श्राप दे दिया। राजा की दया की प्रार्थना सुनकर श्रीनिवास ने कहा कि राजा को मोक्ष तब मिलेगा जब वह अपनी बेटी पद्मावती का विवाह श्रीनिवास के साथ करेंगे। माना जाता है जब विवाह होने वाला था तो देवी लक्ष्मी ने इस बारे में सुना और विष्णु का सामना किया, जिसके बाद भगवान विष्णु और लक्ष्मी जी एक दूसरे से लिपट गए और तब पत्थर में बदल गए। इसके बाद ब्रह्मा और शिव ने हस्तक्षेप किया और उनके इस अवतार के मुख्य उद्देश्य से अवगत कराया। इसके बाद कलयुग के कष्टों से लोगों को बचाने के लिए भगवान विष्णु जी ने अपने आप को वेंकटेश्वर रूप को तिरुपति माला पर्वत पर स्थापित किया, जिन्हें आज पूरे विश्व में तिरुपति बालाजी के नाम से जाना जाता है। तिरुपति बालाजी में बाल दान करने की कहानी। तिरुपति बालाजी में बालों को दान करने की परंपरा काफी पुरानी है। हिंदू मान्यता के अनुसार इस दान को देने के पीछे का कारण बताया जाता है कि भगवान वेंकटेश्वर कुबेर से लिए गए आरण को चुकाते हैं, जिससे एक बेहद रोचक पौराणिक कथा जुड़ी हुई है। माना जाता है जब देवी लक्ष्मी ने पद्मावती और भगवान विष्णु ने वेंकटेश्वर रूप में अवतार लिया था, तब भगवान वेंकटेश्वर ने पद्मावती के सामने विवाह का प्रस्ताव रखा। तब एक परंपरा के अनुसार वर को शादी से पहले कन्या के परिवार को एक तरह का शुल्क देना होता था, लेकिन भगवान वेंकटेश्वर ये शुल्क देने में असमर्थ थे। इसलिए उन्होंने धन के देवता कुबेर से कर्ज लेकर पद्मावती रूपी देवी लक्ष्मी से विवाह किया और वचन दिया कि कलयुग के अंत तक वे कुबेर को सारा कर्ज चुका देंगे। उन्होंने देवी लक्ष्मी की ओर से भी वचन देते हुए कहा कि जो भी भक्त उनका कर्ज लौटाने में उनकी मदद करेंगे, देवी लक्ष्मी उन्हें उसका दस गुना ज्यादा धन देंगी। इस तरह तिरुपति जाने वाले और विष्णु भगवान पर आस्था रखने वाले भक्त बालों का दान कर भगवान विष्णु का आरण चुकाने में उनकी मदद करते हैं। भक्तों का यह भी कहना है कि ऐसा करने से भगवान उनकी हर मनोकामना पूर्ण करते हैं। तिरुपति बालाजी मंदिर का रहस्य। तिरुपति बालाजी मंदिर देश का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल होने के साथ साथ कई रहस्यमयी कहानियों और घटनाओं का गवाह भी हैं। कहा जाता है मंदिर में स्थापित वेंकटेश्वर स्वामी की दिव्य काली मूर्ति किसी ने बनाई नहीं है, बल्कि यह मूर्ति वही मूर्ति है जो जमीन से स्वयं प्रकट हुई थी। इसीलिए कहा जाता है वेंकटेश्वर स्वामी यहाँ खुद विराजित हुए थे। इतना ही नहीं, मंदिर एक और रहस्यमयी घटना बेहद प्रचलित है, जिसके बारे में कहा जाता है भगवान वेंकटेश्वर की मूर्ति पर लगे बाल असली हैं, जो कभी उलझते नहीं हैं। तिरुपति बालाजी से जुड़ी एक और रहस्यमयी और दिलचस्प घटना यह है कि भगवान वेंकटेश्वर की पीठ को कितना भी साफ कर लो, लेकिन हमेशा वहां गीलापन बना रहता है और वहां कान लगाने पर समुद्र जैसी ध्वनि सुनी जाती है।
तिरुपति बालाजी से जुड़ी रोचक बातें। क्या आप जानते हैं, तिरुपति बालाजी मंदिर भारत का सबसे अमीर मंदिर है, जिसकी वार्षिक संपत्ति लगभग 650 करोड़ रुपए है, जिसका एक बड़ा हिस्सा दान किए गए बालों से आता है। भगवान वेंकटेश्वर की मूर्ति पर लगे बाल रेशमी, चिकने, उलझन रहित और बिल्कुल असली हैं। तिरुपति बालाजी मंदिर में स्थापित देवताओं की अनुष्ठान पूजा के लिए तिरुपति से लगभग 22 किलोमीटर दूर स्थित एक अज्ञात गांव से फल, फूल, मक्खन, दूध, पवित्र पत्ते इत्यादि मंगवाए जाते हैं। इस छोटे से गांव में आज भी बाहरी व्यक्तियों के प्रवेश पर प्रतिबंध है। देखने पर लगता है कि तिरुपति बालाजी जी की मूर्ति मंदिर के केंद्र में विराजित है, लेकिन तकनीकी रूप से ऐसा नहीं है। मूर्ति को वास्तव में मंदिर के दाहिने हाथ के कोने में रखा गया है। क्या आप जानते हैं, इस मंदिर के गर्भगृह में जलने में वाले दीप कभी बुझते नहीं हैं। माना जाता है ये दीप कई हजार सालों से जल रहे हैं। इस प्रकार इस वीडियो में आपने तिरुपति बालाजी की कहानी, तिरुपति बालाजी मंदिर का रहस्य और तिरुपति बालाजी मंदिर से जुड़ी रोचक बातों को जाना है। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। इसी तरह की अन्य रोमांचक कहानियां हिंदी में सुनने के लिए हमारे चैनल हिंदी एंटरटेनमेंट कहानियां को अभी सब्सक्राइब कीजिए और कहानी को लाइक और शेयर भी कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूले ताकि आगे हम जब भी कहानी अपलोड करें तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी ही रोमांचक कहानियां लाते रहते हैं। धन्यवाद।